हमारे साथ हैं बीजेपी सांसद Kaushal Kishore जी। कौशल साहब, जो आरोप लग रहे हैं, आपकी बहू कह रही हैं कि षड्यंत्र पूरा किया आपके बेटे ने, आपका इस पे क्या तर्क है? मैं देख रहा था कि आप कह रहे हैं कि आपकी तरफ से कोई खतरा नहीं है, ना ही आपके बेटे का इन्वॉल्वमेंट है।
नहीं, मेरा मेरी तरफ से खतरा होने का कोई मतलब नहीं। लड़के ने अपनी मर्जी से शादी किया Ayush ने और वो कह रहा था सुसाइड कर लेंगे या तो शादी करें कराइए। मैंने कहा जाके शादी अपना कर लो जा करके, हमसे कोई मतलब नहीं, हमारे परिवार से कोई संबंध नहीं रहेगा। तो वो अपना शादी करके इससे अपना रह रहे थे। लड़का भी 27 मार्च दो को वो 20 साल का पूरा होगा। लड़की उनसे ओवर एज है और कैसे उनके संबंध बने, क्या बने, ये तो Ayush ही बेहतर जानता है होगा कि कैसे उनके संबंध बन गए। हम लोग तो उसके बारे में जानते नहीं, ना उसके परिवार के बैकग्राउंड के बारे में जानते हैं। लेकिन जो भी घटना जब गोली लगी उसे, Ayush ने मुझे फ़ोन किया दो बजकर तीन मिनट रात में कि पापा मेरे गोली मार दी गई। तो मुझे जब ये बताया तो मैंने पूछा कहाँ हो, उसने कहा चौकी पे है पुलिस की। दरोगा जी से बात कराई तो उन्होंने, दरोगा जी ने बताया कि मैं था लेकर के इनको ट्रामा सेंटर चल रहा हूँ, आप वहीं आइए। मैं ट्रामा सेंटर गया, वहाँ पुलिस भी थी, पुलिस के अधिकारी थे। मैंने पूछा कि बेटा ये बताओ गोली किसने मारी, तो उसने कहा कि पापा मैंने देखा नहीं किसने मुझे गोली मार दिया। तो मैंने कहा जान नहीं पाया, कहना हम जान ही नहीं पाए, हमारा साला जब आया बताया कि तुम्हारे गोली लगी है, वही हमको लेकर के गया हूँ। तो हमने कहा देखे नहीं, कहना हमने नहीं देखा। तो हमने कहा पता कैसे चलेगा, कहना सीसीटीवी फुटेज अगर देखे जाएंगे तो उससे पता चल जाएगा गोली किसने मारी। और पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज ही जब खंगाले तब पता चला कि Ayush के साले ने ही गोली मारी, पहले फिर पिस्टल छिपाया और Ayush को लेकर के गया। और तब उसने मनगढ़ंत बनाया कि Ayush जो है आ, फला फला को फंसाना चाहता था, इसलिए उसने मेरे से कह के गोली मरवाई। अगर उससे गोली मारने के लिए कहा था तो उसको अपनी बहन से, अंकिता से बताना चाहिए था कि Ayush गोली मारने के लिए मेरे कह रहा है, उसको पहले उससे बताना, ये तो उसने बताया नहीं। और जब नहीं बताया, अंकिता कहती मुझे मालूम नहीं, तो ठीक है। मैं ये कहना चाहता हूँ, फिर Ayush ने अगर फंसाना चाहता था तो उसने पुलिस चौकी पे रहा, मेडिकल कॉलेज में पुलिस रही, बड़े अधिकारी रहे, या हमसे उसने बताया क्यों नहीं कि दूसरे इन लोगों ने गोली मारी। इसका मतलब है कि Ayush अगर मर जाता तो ये लोग जिन लोगों को नाम बता रहे हैं उन्हीं को नामजद कर देते और Ayush मर जाता और ये जो बताते वही हम भी मानते। तो ये घटना जो है निश्चित तरीके से इन्वेस्टिगेशन की घटना है और इसकी सही जांच होनी चाहिए, सही पड़ताल होनी चाहिए कि आखिर Ayush को गोली क्यों मारी गई, इसके पीछे का राज क्या है, इसके पीछे का कारण क्या है।
सर, ये तो पुलिस ने तो आदर्श पे आरोप लगाया ना कि आदर्श और Ayush ने मिल करके ये कराया। अब आप कह रहे हैं कि ऐसा नहीं था।
देखिए
पुलिस ने तो सीसीटीवी की फुटेज खंगाली होगी ना, तभी तो ये बात आई।
हाँ, तो गोली तो पीछे से लगी हुई है। Ayush ने किसी का नाम क्यों नहीं बताया? उनका साला बोलता कि फला फला को फंसाने के लिए गोली मारी, Ayush ने कहा। तो Ayush ने नाम बताया क्यों नहीं? पुलिस ने एफआईआर दर्ज की है खुद। हमारी लोगों की तरफ से, Ayush की तरफ से कोई एफआईआर नहीं दर्ज है, इसलिए कि वो किसी का नाम नहीं बता पाया। तो मैंने कहा आप जांच कर लीजिए, जो सही हो वो करिए।
आपकी बहू ने तो यहाँ तक कहा था, जहाँ तक मेरी जानकारी है, कि Ayush ने उनके सामने आपको कॉल किया और बताया कि चंदन गुप्ता नाम के किसी व्यक्ति को फंसाना है, ऐसा करके।
झूठ बोल रही वो, वो गलत बोल रही है कि फला को फंसाना है। वो तीन नाम उसका साला बोला है, तीन लोगों के नाम, और वो तीन लोगों के नाम की चंदन गुप्ता की बात क्यों कर रही है? मनीष जायसवाल और प्रदीप सिंह की जो बात उसका साला बोला है, उनको बोलना चाहिए ना कि ये कौन है लोग भाई, इनकी क्या बात है, इनको क्यों फंसाना चाहता था वो, और Ayush क्यों फंसाना चाहता था, इनसे उनकी क्या रंजिश है। वो घटना जो है वो गलत बोल रहे हैं और गलत बता रही है। मुझसे खुद उन्होंने छः तारीख की सुबह फ़ोन किया था अंकिता जी ने कि आ, आ, हम Ayush को बचाना चाहते हैं और मेरे भाई ने गोली मारी है, हम उसके खिलाफ बयान देना चाहते हैं। तो हमने कहा तुम जानो और Ayush जाने और तुम्हारा भाई जाने, मेरा इस मैटर से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि Ayush ने हमारे परिवार की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ शादी किया है। हमने उसी दिन से कह दिया था कि कोई लेना देना नहीं तुमसे है ना तुम्हारी पत्नी से है। अब आप ये घटना क्या है आप जानो वो जाने, जेल जाएगा Ayush, अगर उसने घटना में ये शामिल है तो वो जेल जाएगा, और जेल जाएगा तो आप जाके जमानत कराओ। तो कहने लगी मैंने वकील से बात कर लिया और मैं जमानत करा लूँगी। तो हमने कहा ठीक है जाओ अपना जमानत कराओ।
सर, अभी एक आपने इंपॉर्टेंट बात बताई कि जब शादी के लिए वो प्रेशर बनाता था और कहता था कि सुसाइड कर लूँगा, आपसे भी जिक्र किया था, यही बात तो उनकी पत्नी ने भी कहा कि बालकनी से कूदने की बात की थी, इतना प्रेशर बना दिया कि मुझे मजबूरी में शादी करनी पड़ी।
क्यों प्रेशर बना दिया इतना, और ऐसे कौन से संबंध थे जिसकी वजह से तुम वो सुसाइड कर रहा था? तो तुमको कार्रवाई करनी चाहिए थी। अगर तुम शादी नहीं करना चाहती थी तो तुमको उसके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए थी कि हम नहीं करेंगे, अपने माँ बाप को बताना चाहिए थी, या हम लोगों से जिक्र करना चाहिए था कि बाप का नंबर दो, पापा का नंबर दो अपने, और हम बात करेंगे कि ज़बरदस्ती कर रहा है, ये उनको कहना चाहिए था। तो ये तुमने क्यों इस तरीके की बात नहीं की? तुमने कहा कि हाँ ठीक है हम शादी करेंगे, और खुद जा कर के शादी कर ली।
आपका आरोप क्या है अपनी बहू पर? आप, आप कहना क्या चाहें?
नहीं, मेरी वो बहू नहीं है, हमारी मर्जी की शादी नहीं हुई से नहीं हुई, हमने अरेंज मैरिज नहीं किया, इसलिए हम उनको अपनी बहू नहीं मानते। वो Ayush की पत्नी है, हम उनको बहू नहीं मानते, क्योंकि हमारा उनसे कोई लेना देना नहीं है।
अब Ayush का जो सर वीडियो आया है उसमें वो अपनी पत्नी पे बड़े संगीन आरोप लगा रहे हैं।
ये तो Ayush ही जानते होंगे कि वास्तविकता क्या है। Ayush मिले तभी ये बात पता चलेगी। इसलिए हम आपके चैनल के माध्यम से Ayush से अपील करते हैं कि आप पुलिस थाने जाओ या अदालत में जाओ और जो घटना है उसको सही तरीके से जो सच हो वो बताओ। एक भी झूठ मत बोलना, पूरी सच्चाई जो हो वो बताइए, पुलिस की मदद करिए, कानून का सहयोग करिए और जो मामला हो वो सही सामने आए। अगर तुम्हारी गलती है तो तुमको सज़ा मिले, तुम्हारी गलती नहीं है तो जिसने किया हो उसको सज़ा मिले।
आपको आ, क्या लगता है सर, इसके पीछे क्या है, जो जो अभी तक का आपका आकलन होगा, क्या वजह हो सकती है इतनी बड़ी वारदात के पीछे?
समझ में नहीं आई मेरे बात कि छः महीने में और Ayush के रात के दो बजे गोली लगती है और घर से बाहर निकल के Ayush और उसका साला आता है, उसको पता भी नहीं कि गोली क्यों लगी। जब वो आया था हॉस्पिटल में तो उस समय भी वो बहुत सेंस में नहीं था। Ayush जब मेरे हम लोगों के साथ रहता था तो किसी भी प्रकार का नशा नहीं करता था और उसको अगर नशा भी अगर किसी ने किया है या कराया है तो जिम्मेदार तो वही है जहाँ रहता था वो, कोई दूसरा जिम्मेदार तो नहीं है।
उनकी पत्नी पर आपका आरोप है।
हाँ, अब वो उन्हीं के साथ रहता था, उनका भाई रहता था, नशा करता था या नशा कराया गया, जो भी रहा हो, एक नई गृहस्थी जब बसाई तब उसने नशा शुरू किया।
सर, पत्नी क्यों अपने पति को इस कदर बात इतनी बढ़ जाए कि गोली मरवा दे, इस तरह की साजिश हो जाए?
अब ये तो Ayush ही जान सकते हैं कि क्या मैटर है और क्या मामला है। ये Ayush जब प्रकट होंगे, जब उसने कहा है कि हम जल्दी आएंगे lucknow, वीडियो पे बोला है जो आपके चैनल के माध्यम से पता चला मुझे कि हम जल्दी lucknow आएंगे और हाजिर होंगे और सच्चाई बताएंगे सबके सामने, तो आएगा तभी पता चलेगा क्या है।
बस एक आखिरी सवाल सर कि क्या कभी इस दौरान आपसे Ayush ने जिक्र किया हो कि ऐसा कोई प्रेशर था, कोई झंझट चल रहा था, और अभी क्या आपसे कोई बातचीत हो सकी?
देखिए, हॉस्पिटल के बाद से Ayush से ना मेरी बात हुई ना मुलाकात हुई।
उसके पहले कोई चर्चा कभी उसने की?
उसके पहले भी इस संबंध में उसने कोई चर्चा नहीं किया। एक दिन बीच में उसने आया था, उसने बताया था कि पापा उसने जो है ए, हम गलत फंस गए हैं और ए, हम क्या करें। मैंने कहा कि अगर तुम गलत फंस गए हो क्या हो तो अब इसमें कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि तुमने शादी की तो जिससे कर लिया उसे निभाओ जा करके।
बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। Kaushal Kishore भारतीय जनता पार्टी के सांसद, जिनका कहना है कि जो भी मामला है उसकी कोई स्पष्ट जानकारी नहीं है। Ayush ने जिक्र ज़रूर किया था कि शादी को लेकर के उनका कहना था कि वो फंस गए। अब बेहतर होगा ABP NEWS के माध्यम से ये अपील की है कि Ayush खुद सामने आए, पुलिस के पास जाएं और जो सच्चाई है वो पुलिस को तफसील से बताएं। कैमरामैन अजीत चाको के साथ आशीष कुमार सिंह, ABP NEWS, दिल्ली।
ABP NEWS आपको रखे आगे।